हेलो एवरीवन, आज हम क्लास 11th के बायोलॉजी के ट्वेंटी फर्स्ट चैप्टर के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है न्यूरल कंट्रोल एंड Coordination. जब आपके क्लास में टीचर नहीं होता है तो आप क्या करते हैं? आप बहुत सारी बातें करते हैं और बहुत शोर करते हैं, राइट? और जैसे ही टीचर क्लास में वापस आता है आप क्या करते हैं? आप जल्दी से अपनी जगह पर जाकर वापस बैठ जाते हैं और बात करना भी बंद कर देते हैं। अगर हम दूसरा एग्जाम्पल लें तो अगर आप कोई गर्म चीज़ को हाथ लगाते हैं तो आप क्या करते हैं? जल्दी से अपना हाथ वहां से हटा लेते हैं ताकि आपको और ज़्यादा चोट ना लगे। एक एग्जाम्पल और डिस्कस करते हैं। आप मान लीजिए कि बहुत देर तक खेल रहे हैं। बहुत देर तक खेलने से क्या होता है? आपकी दिल की धड़कनें बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती हैं, यानी आपकी हार्ट रेट इंक्रीज करती है। उसके साथ साथ क्या होता है, बहुत ज़ोर ज़ोर से सांस लेना स्टार्ट करते हो, यानी कि आपकी रेस्पिरेशन रेट भी इंक्रीज हो रही है। अब ऐसा होता क्यों है? जब हम बहुत देर तक खेलते हैं तो हमारी बॉडी में ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, तो हमारा हार्ट और लंग्स आपस में Coordination करते हैं और हमारी बॉडी को ज़्यादा ऑक्सीजन दिलाने में हेल्प करते हैं। तो क्या आपने ऑब्जर्व किया कि हमारे आसपास के एनवायरनमेंट में जो कुछ भी होता है उसके हिसाब से हमारी बॉडी एक रिस्पॉन्स क्रिएट करती है। अब भले ही क्लास में टीचर था या नहीं था, दोनों ही केसेस में आपकी बॉडी ने अकॉर्डिंगली रिस्पॉन्स किया। उसके साथ ही साथ अगर मैं कहूँ कि आपने किसी गर्म चीज़ को हाथ लगाया था तो उससे बचने के लिए भी आपकी बॉडी ने रिस्पॉन्स किया। एंड सिमिलरली खेलते टाइम जब आपको ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए था तो हार्ट और लंग्स ने मिलकर एक रिस्पॉन्स जनरेट किया। तो हमारी बॉडी में ऐसा कौन सा सिस्टम है जो हमारे एनवायरनमेंट के हिसाब से हमें रिस्पॉन्स क्रिएट करवाता है, वो हम इस चैप्टर में सीखेंगे। तो ये हमारे चैप्टर के लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं। हम इस चैप्टर में ये सारे टॉपिक्स के बारे में सीखने वाले हैं। सबसे पहले हम शुरू करेंगे न्यूरल सिस्टम से। जैसा कि अभी हमने देखा था कि हमारे एनवायरनमेंट के रिस्पेक्ट में हमारी बॉडी रिस्पॉन्सेज देती है, तो न्यूरल सिस्टम ही वो सिस्टम है जो हमें रिस्पॉन्सेज जनरेट करवाता है। और जैसे कि अभी हमने ह्यूमंस का केस लिया था, हमारे खुद के एग्जाम्पल्स लिए थे, और भी Organisms हैं जिनकी बॉडी में न्यूरल सिस्टम होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक चींटी को पता होता है कि अपना खाना उसको कहाँ से उठाकर कहाँ तक ले जाना है, वो अपने खाने को डिटेक्ट कर पाते हैं। सिमिलरली यहाँ पर आपको एक हाथी दिख रहा है जिसको लगता है कि शायद वो डेंजर में है, तो वो यहाँ से अपनी जगह बदल रहा है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे neural system in lower organisms में। हम ये देखेंगे कि लोअर Organisms में न्यूरल सिस्टम किस तरीके से प्रेजेंट होता है।
तो यहाँ पर लोअर Organisms के केस में आपको यहाँ पर हाइड्रा का इमेज दिख रहा है। ये दिख रहा है कि ये हाइड्रा का माउथ है, ठीक है, और ये हाइड्रा के टेंटिकल्स हैं। ये जो आपको लॉन्ग ऊपर स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं ये हाइड्रा के टेंटिकल्स हैं। और हाइड्रा के पूरी बॉडी में आपको दिख रहे हैं नर्व सेल्स जो एक नर्व नेट फॉर्म कर रहे हैं, ठीक। तो ये सभी हाईली स्पेशलाइज्ड हैं for touch and chemical detection और इनको हम बोलते हैं नेटवर्क ऑफ न्यूरॉन या फिर नर्व सेल। अब हम दूसरा केस लेते हैं प्लेनेरिया का। प्लेनेरिया को हम फ्लैट वर्म भी कहते हैं। प्लेनेरिया इसका साइंटिफिक नेम है और कॉमनली हम इसको फ्लैट वर्म बोलते हैं। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि प्लेनेरिया का आई स्पॉट है जो सेंसिटिव है लाइट के टूवर्ड्स, ठीक है, वो लाइट को सेंस करता है। उसके साथ ही में उसके नीचे पास में आपको दिख रहा है एसोसिएटिव न्यूरॉन और नीचे की तरफ आपको यहाँ पर दिख रहा है क्या, नर्व कॉर्ड जो कि लैडर लाइक है, एक सीढ़ी के तरीके से दिख रहा है। तो ये जो आपका एसोसिएटिव न्यूरॉन और नर्व कॉर्ड है ये आपके प्लेनेरिया का न्यूरल सिस्टम को बनाते हैं। अब हमारा अगला एग्जाम्पल है स्टारफिश। ये स्टारफिश आपको दिख रही है, आपको पता है स्टारफिश कहाँ पर प्रेजेंट होती है, कहाँ पाई जाती है? समंदर में, मरीन वाटर में पाई जाती है। ये उसके नर्व नेट्स हैं, उसके पास है एक नर्व रिंग और उसके साथ ही में उसके पास है रेडियल नर्व। क्या आपको पता है कि जो हमारी स्टारफिश होती है उसके पास ब्रेन प्रेजेंट नहीं होता है, but they can detect light, वो लाइट को डिटेक्ट कर सकते हैं।